Hello student, welcome back to another video. तो आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, हमने जो नया बैच स्टार्ट किया हुआ है 2024-25 के लिए BA 3rdsemester की Medieval History का यूनिट नंबर 1 कंप्लीट करवा रहे हैं। इससे पहले हमने Syllabus डिस्कशन कर लिया, अगर आपने नहीं देखा तो एक बार जरूर देख लीजिएगा, जिससे आपको एक ओवरव्यू मिल सके कि क्या-क्या चीजें आपको पढ़नी है और कितना आप पढ़ चुके हो। यूनिट नंबर 1 पर ऑलरेडी दो वीडियो अपलोड हो चुकी है। पहले वीडियो में हमने जो इस चैप्टर का नाम है, यूनिट का नाम है, देखो क्या है, अराइवल ऑफ यूरोपियन कंपनीज, यूरोपीय कंपनियों का आगमन। अब यूरोपीय कंपनियों में, अ, फ्रांस भी था, यूरोपीय कंपनियों में डचों की कंपनी भी थी, अंग्रेज भी थे, पुर्तगाल भी थे। तो इन सब के बारे में ओवरव्यू हमने डे 1 में दे दिया था। डे 2 में हमने पुर्तगालियों के बारे में बात किया, क्योंकि पहली बार भारत की खोज करने वाला व्यक्ति पुर्तगाली था और पहला साम्राज्य पुर्तगालियों का ही बनता है। तो पुर्तगालियों के बारे में हमने बात किया कि पुर्तगाली भारत कैसे आए, उनका आगमन कैसे हुआ, उनका सा-, शासन व्यवस्था कैसे डेवलप हुआ, कैसे साम्राज्य बना और कैसे पतन हुआ, वो हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बात करने वाले हैं पुर्तगालियों के बाद दूसरे नंबर पर आने वाले थे डच। तो अब बात करने वाले हैं डचों के बारे में कि डचों का भारत में साम्राज्य की स्थापना कैसे हुई, किस तरह से इन्होंने अपनी शासन व्यवस्था बनाई। ओके, तो वीडियो में ट्यून रहने के लिए जरूर हमारे साथ कनेक्टेड रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दीजिए, जिससे कि हम अगला अगला पार्ट लाते रहें तो आपको एक सीरीज में चीजें मिलती रहें। ओके, तो भारत में डच साम्राज्य की स्थापना कैसे होती है? जब पुर्तगालियों के बारे में देखा गया कि पुर्तगाली जा रहे हैं, इतना सारा लाभ उठा करके ला रहे हैं, पुर्तगाली अमीर हो रहे हैं, ऐसा क्या हो रहा है, कहाँ क्या है भारत में इतना, तो ये पूरे यूरोप में खलबली मच गई थी, ऐसा क्या है भारत में। जैसे वास्को डिगामा आया था और वो जब भारत से लौट करके गया तो उसके जितने पूरे खर्चे हुए थे ना स-, खरीदने में, यहाँ पे सामान आने जाने में, उसका 60 गुना ज्यादा उसको प्रॉफिट मिलता है। अब आप सोच सकते हो कि ये चीजें हड़कंप मचाएँगी और फिर बार-बार चल रहा है पुर्तगालियों का। तो थोड़े टाइम के बाद डचों में भी ये चीज आया यार कि क्या हो रहा है, हमें भी अपना व्यापार करना चाहिए, हमें भी बाहर निकलना चाहिए, हमें भी इंडिया जाना चाहिए। तो 1592 ईस्वी में व्यापारिक उद्देश्य से हॉलैंड में, हॉलैंड के एम्स्टर्डम ना, नाम की जगह है, वहां पे जो है एक व्यापारिक उद्देश्य से एक संस्था की स्थापना की गई कि हमको व्यापार करना है। अब व्यापार करना है क्योंकि व्यापार से ही लाभ है और लाभ से ही चीजें चल सकती हैं। तो इस तरह से स्थापना किया गया और जब इस व्या-, व्यापारिक उद्देश्य से इस समाज की स्थापना किया गया, इस समूह की स्थापना किया गया, तो 1595 ईस्वी में पहला जहाजी बेड़ा कोर्नेलिस हाउटमैन के अगुवाई में निकलता है कि इनकी अगुवाई में पहली बार इन लोगों का 1592 में स्थापना होती है व्यापारिक उद्देश्य से एक संगठन की, और 1595 में पहला जहाजी बेड़ा इनके, अ, अगुवाई में निकलता है कि अब जा रहे हैं भारत पर व्यापार करने के लिए। और ये भारत में पहुँचते हैं पूर्वी द्वीप समूह से व्यापार, अ, करके 1597 में वापस लौट जाते हैं। यानी कि ये 1595 में आते हैं, पूर्वी द्वीप समूह पे आते हैं, और जो, अ, पुर्तगाली थे वो कौन से थे, दक्षिणी द्वीप समूह थे, कालीकट के क्षेत्र पे, और ये पूर्वी द्वीप समूह पे आते हैं। तो पूर्वी द्वीप समूह में ये व्यापार करके 1597 में वापस लौटते हैं। और जब ये वापस लौटते हैं और अपने यहाँ उन चीजों की सेल करते हैं तो इनको काफी मात्रा में लाभ मिलता है। अब जब लाभ होगा हमें तो डेफिनेटली हम वो चीज दोबारा करने की कोशिश करेंगे। तो जब ये इनको लाभ हुआ ना कि यार यहाँ पे तो आए हैं भारत से, हमने मसाले जड़ी बूटियाँ उठाई और यहाँ ले जाकर के बेच रहे हैं, वाओ मजे ही मजे हैं यार, पूरा पैसा कमा रहे हैं, अच्छा कमा रहे हैं। तो फिर क्या हुआ कि 20 मार्च 1602 को राजकीय United East India Company of the Netherland की स्थापना होती है।
यानी कि जब देखा कि इस तरह से इतना प्रॉफिट हो रहा है तो उनकी जो नीदरलैंड की, हॉलैंड की जो राजनीतिक व्यवस्था थी ना, तो उन्होंने पूरे शासन व्यवस्था जो राज्य का वहां का शासक था, उनकी तरफ से एक व्यवस्था की जाती है कि 20 मार्च 1602 को राजकीय यूनाइटेड ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कर दी जाती है। अब इस जो कंपनी की स्थापना किया गया और इससे जो जहाजी बेड़ा जाएगा या इससे जो लोग जाएंगे और व्यापार करेंगे, उनको काफी अधिकार दिया गया, क्योंकि इस पर पूरा राजा का पावर उसके साथ चल रहा है, वो सिंबल वो चल रहा है उनके साथ। तो उनको पावर क्या दिया गया, जिससे युद्ध करने का पावर दिया गया कि अगर आप जा रहे हो व्यापार करने जा रहे हो, कुछ चीजों में प्रॉब्लम आ रही है तो आप युद्ध भी कर सकते हो। संधि करने का भी अधिकार दिया गया कि आपको संधि करना है आप संधि कर सकते हो। प्रदेशों पर अधिकार करने का भी अधिकार दे दिया गया कि ठीक है, तुम्हें जहां लग रहा है अधिकार भी कर सकते हो अगर जरूरत पड़ रही है तो। किलाबंदी करने का भी अधिकार दिया गया। मतलब देख रहे हो, क्योंकि यहां पे राजा का पूरा पूरा शासन चल रहा है, यहां पे कोई कंपनी छोटी सी नहीं बनी है, यहां पर पूरा राजकीय पावर वहां उनके साथ जा रहा है। तो इतने सारे अधिकार, युद्ध करना है, संधि करना है, प्रदेशों पर अधिकार करना है, किलाबंदी करना है, सारा अधिकार दे दिया। अब इस अधिकार के साथ क्या हुआ कि प्रारंभिक उद्देश्य तो इसका व्यापार करना ही था कि मतलब जब भी कोई भी आया है भारत में ना, उनका प्रारंभिक उद्देश्य व्यापार करना ही है, चाहे पुर्तगाली आए हों, डच आए हों, अंग्रेज आए हों, फ्रांसीसी आए हों, सब व्यापार करने ही आए हैं, समझ रहे हो। तो प्रारंभिक जो इनका उद्देश्य था वो व्यापार करना ही था। तो इसलिए अतः इन्होंने कोरोमंडल तट हो गया, गुजरात तट हो गया, बंगाल तट हो गया, फिर पुलकित, सूरत, चित्रशुरा, कासिम बाजार, पटना, बालासोर, नोगाट्टम और कोचीन में कोठियां स्थापित की व्यापार करने के लिए। हर जगह इन्होंने अपनी कोठियां बना दी, अपने व्यापार बना दिए, अपनी बाजार बना दिया, हर जगह से पे सेल हो रहा है, खरीदा जा रहा है, बेचा जा रहा है, मतलब इनकी कोठियां बन चुकी है व्यापार का हब। इससे क्या होता है कि इससे पूर्वी द्वीप समूहों पर मसालों के व्यापार पर इनका पूरा एकाधिकार हो जाता है। मतलब कोई भी एरिया इन्होंने छोड़ा नहीं पूर्वी द्वीप समूह में जहां पर इनका व्यापार ना हो रहा हो। तो पूर्वी क्षेत्र में इनका एकाधिकार हो जा रहा है और दक्षिणी क्षेत्र में जो है ऑलरेडी पुर्तगाली थे तो वहां पर उन्होंने ज्यादा इंटरफेयर नहीं किया, कुछ कुछ जगहों पर ही गए, जैसे कोचीन हो गया, नोगापट्टनम हो गया, बाकी इन्होंने पूर्वी द्वीप समूह पे ही ज्यादा इनका काम धाम था और तो पूरा एकाधिकार हो गया। अब आप कहोगे कि यार इतना सारा कुछ इन लोगों का हो गया, इतने अच्छे से चीजें चल रही है, प्रॉब्लम कहां पे आ गई? क्योंकि पतन तभी होगा जब कुछ प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो ऐसा क्या हुआ कि जिसकी वजह से इनका लगा कि यार इनका पतन हो जाना चाहिए, ये आगे नहीं बढ़ पा रहे, क्योंकि आप देख रहे हो कि हर जगह इनको पूरी पावर राजा की तरफ से मिल रही है। यहां पर इतने सारे जगहों पर इन्होंने अपनी व्यापारिक कोठियां बना ली, हर जगह व्यापार चल रहा है, मजे ही मजे हैं, पूरा चल रहा है अच्छे से, आ, पैसे जा रहे हैं, लाभ हो रहा है, तो प्रॉब्लम कहां पे आई? तो अब आइए देखते हैं कि डचों के पतन के पीछे आखिर रीजन क्या रहा, कि कौन सा ऐसा रीजन था जिसकी वजह से पतन हो गया इनका। तो जो ये डच कंपनी का स्वरूप था ना, ये सरकारी कंपनी के जैसा स्वरूप था। तो ये एक बड़ा रीजन था क्योंकि यहां पर कुछ प्राइवेट प्रॉफिट नहीं था, सरकार का सारा कंट्रोल था, उसके जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, जो नियम है वो मानना पड़ता था। तो इसलिए मतलब कहीं ना कहीं एक कंट्रोल्ड कंपनी की तरह थी। तो इसलिए ये भी एक स्वरूप जो इसका था कंपनी का, वो भी एक रीजन बना।
दूसरी रीजन ये है कि हॉलैंड और फ्रांस के बीच में हमेशा युद्ध होता रहता था, ये हमेशा लड़ते ही रहते थे। हॉलैंड फ्रांस लड़ रहे हैं। अब हॉलैंड जब लड़ रहा है तो लड़ोगे, युद्ध करोगे तो हानि होगी, डेफिनेटली युद्ध में हानि होती है और दोनों की हानि होती है। तो हॉलैंड उसमें काफी बार हार जाता, काफी बार लड़ाई झगड़े होते, तो आवश्यकता जब पड़ती तो इनकी सहायता ही नहीं कर पाता था। जब जो भारत में कंपनी स्थापित हो चुकी है, इनको जब जरूरत पड़ती, चाहे फाइनेंशियली हो, शस्त्र वाइज हो, तो इनकी हेल्प ही नहीं हो पाती थी। जब हेल्प नहीं हो पाएगी तो प्रॉब्लम होगी। और इसमें प्रॉब्लम यह थी कि अयोग्य अधिकारी थे, जो अधिकारी आए थे ना, ये जब इन्होंने देखा इतना सारा लाभ हो रहा है ना, तो लाभ के साथ इनका दिमाग घूम गया, तो इन्होंने मतलब उसमें भ्रष्टता करनी स्टार्ट कर दी, उसमें उन्होंने स्कैम करना स्टार्ट कर दिया। तो अयोग्य थे, देशभक्ति की इनमें कमी हो गई और अपने स्वार्थ पर ये जीने लगे। देशभक्ति की कमी हो गई और स्वार्थ में जीने लगे, अपने देश को, अपने उसको सोच ही नहीं रहे, अपना पेट भर रहा है, अपने को ज्यादा माल आ रहा है, बस बात खत्म। तो उस तरह से जब चलने लगेगी, जब जहां पर देशभक्ति चली जाएगी, स्वार्थ के लिए लोग काम करने लग जाएंगे। एक बंदा अगर स्वार्थ के लिए काम कर रहा है, उससे रिलेटेड और सारे लोग जो होंगे वो भी बोलेंगे यार जब ये अपने स्वार्थ के लिए कर रहा है तो हम क्यों ना अपने स्वार्थ के लिए करें। तो इस तरह से जब सिचुएशंस क्रिएट हो जाती हैं तो फिर क्या होता है कि नहीं यार, अब तो फिर चीजें डूबने ही वाली हैं। अंग्रेजों से उनका संघर्ष होता है, क्योंकि यही वो टाइम पीरियड है, 1602 में ये कंपनी आती है और 1600 ईस्वी में ही अंग्रेज भी भारत में आने लग जाते हैं धीरे धीरे। तो इनका भी आगे चल करके सामना होता है, अंग्रेजों से इनका संघर्ष होता है। अब अंग्रेज जो है उनके पास तो भाई उस समय अंग्रेज वन ऑफ द बेस्ट थे फाइट करने में, देख रहे हैं तो, क्योंकि ये लोग तो ऑलरेडी इनको आपस में ही लड़े जा रहे हैं, हॉलैंड और फ्रांस, इनको तो सहायता देने की कोई बात ही नहीं हो रही है। अंग्रेजों के पास युद्ध को लेकर के योग्य कूटनीति थी कि किस तरह से लड़ना है, किस तरह से जीतना है, कहां पर कौन सी कूटनीति चलानी, कहां पे छल चलाना है, छल कपट सब कुछ करते थे अंग्रेज। इनके पास वर्ल्ड्स बेस्ट जल साधन थे, दुनिया का सबसे बेस्ट जल साधन एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाने वाला। तो जब भी इनको युद्ध करना है, कहीं पहुंचना है, उनके पास सबसे फास्टेस्ट रूट था, सबसे ज्यादा तेज चलने वाली जहाज थी, सबसे ज्यादा बेस्ट जहाज, सबसे ज्यादा चीजें लेकर के चलने वाली जहाज थी। तो इनके पास दुनिया का उस समय सबसे बेस्ट जल साधन था। तो इनसे युद्ध करना आसान तो नहीं था, क्योंकि ये योग्य भी है, कूटनीति भी है, और ये अपने लिए डेडिकेटेड भी है और पावरफुल भी है। उन्होंने कई सारे देशों पे कर रखा था कब्जा। तो अंग्रेजों ने यहां भी आकर के डचों को हरा करके कब्जा कर लिया धीरे धीरे, क्योंकि डचों का जो टाइम पीरियड रहा ना, ये बहुत कम टाइम, लिमिटेड टाइम पीरियड के रहे, क्योंकि इनका जो टाइम पीरियड था वो क्लैश कर जाता है अंग्रेजों से। अंग्रेज आते हैं और अंग्रेज इनको पीट करके अपना राज्य करना स्टार्ट कर देते हैं। तो डचों के बारे में इतना ही था, बहुत कुछ ज्यादा टाइम तक इन्होंने शासन किया नहीं था। तो डचों के अधिकार के बारे में, डचों के साम्राज्य की स्थापना के बारे में, डचों के पतन के पीछे कारण क्या क्या रहे, इन सारी चीजों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। तो आई होप वीडियो तुम्हें पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel, if you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लीजिएगा। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।